जय हिंद, नमस्कार and a very warm welcome to this session of research editorial analysis powered by Growth Mount UPSC. I am with you Dhruv Jani. आज इस कार्यक्रम के तहत, इस संशोधित संपादकीय विश्लेषण के कार्यक्रम के तहत हम लोग दो लेख के बारे में देखेंगे। दो महत्वपूर्ण लेख है, हमारी परीक्षा दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है, साथ ही में एक जागरूक नागरिक, एक ज्ञानी नागरिक होने के लिए भी महत्वपूर्ण है। दोनों ही अलग-अलग हमारे न्यूज़पेपर ऑफ रेफरेंस में प्रदर्शित हुए थे, जिसमें से इस सत्र में जो लेख के ऊपर हम लोग चर्चा करने वाले हैं वो द हिंदू से प्रदर्शित है, एज you can see, और इसका टाइटल है the viability of two proposals, यानी कि जो दो प्रस्तावनाएं यहाँ हमारे सामने है जिसके ऊपर आज हम चर्चा करने वाले हैं, वो दो प्रस्तावनाओं की व्यवहारिकता, क्या ये जो यहाँ प्रपोजल्स है क्या ये व्यवहारिक है, वो देखने का प्रयास किया है, क्या वो प्रैक्टिकल है, वो देखने का प्रयास हुआ है। साथ ही मैं on the other side of the screen as you can see the photograph, भारतीय नक्शा है, पॉलिटिकल मैप है, और इसमें मल्टीपल बिंदु दिए गए हैं लोकेशन के द्वारा, और यहाँ लिखा हुआ है मल्टीपल कैपिटल थियरी, यानी कि बहुराजनी, बहुराजधानी की जो बात है, बहुराजधानी की जो प्रस्तावना है वो कितनी हद तक व्यावहारिक है, कितनी हद तक हमें फायदेमंद साबित हो सकती है, उसके बारे में पूरी चर्चा की गई है। जैसे हमें मालूम है कुछ दिनों पहले, अ, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के द्वारा एक सार्वजनिक बयान दिया हुआ था, दिया गया था कि भारत में क्यों मात्र एक ही दिल्ली राजधानी के तौर पर, अ, जो है चलता है, भारत में मल्टीपल कैपिटल्स होने चाहिए और, अ, जो है इन इन सर्कुलर मैनर जो संसद के सत्र है वो अलग-अलग जगहों पर चलने चाहिए। यानी कि अगर हम देखें तो सत्र हमारे तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें बजट सत्र होता है, विंटर सेशन होता है और मानसून सेशन होता है। तो बजट अगर यहाँ हुआ तो फिर बाद में मानसून सेशन यहाँ होगा, फिर बाद में जो विंटर है वो सेशन यहाँ होगा, और उसके बाद फिर से यहाँ बजट सत्र, फिर से यहाँ उसके बाद का सत्र। तो इस तरह उन्होंने कुछ प्रपोजल्स दिए हैं। हालांकि ये लोकतंत्र है, सभी को अपने मत, अपना ओपिनियन रखने का अधिकार है, मगर आज हम वही उनके मतों का जो, जो उनकी जो प्रैक्टिकलिटी है, उसकी जो व्यवहारिकता है, वो देखने का प्रयास करेंगे। तो शुरू करेंगे लेख की चर्चा, आप तस्वीर से करेंगे। देखिए, यह तस्वीर है लेख की जो आज के द हिंदू में प्रदर्शित हुई है और एमपी नाथा मैनुअल के द्वारा लिखी गई है। यह एक पूर्व इंस्पेक्टर जनरल थे हमारी सीआरपीएफ के, यानी कि सेंट्रल पुलिस रिजर्व फोर्स के, तो महानुभाव है और रिटायर्ड आईजी है, तो उसके द्वारा यह लिखा गया है और कहा गया है कि क्यों यह जो ममता बनर्जी के द्वारा जो दी गई बात है, जो दिया गया आइडिया है, वो क्यों फ्लॉप है, क्यों बेकार है, उसकी चर्चा यहाँ की गई है। हालांकि यह लेख तो थोड़ा राजनीतिक रंगों से रंगीन है, मगर हमें यहाँ हमारे परीक्षा दृष्टि, अ, जो हमारी बातें हैं, जो हमारी, अ, ज़रूरियत है, उसको देखते हुए हम लोग यह लेख को लेकर आए हैं और इसमें चर्चा भी हम लोग वही करेंगे। लेख की जो फिजूल बातें हैं, जो हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है या कम महत्वपूर्ण है, उसको हम लोग छोड़ देंगे और उसकी जगह जो अच्छी चीज़ें हैं, जो हमें बतानी ज़रूरी है, हमें जाननी ज़रूरी है, वो देखने का प्रयास करेंगे।
लेख पूरा दो चरणों में देखेंगे, जिसमें सर्वप्रथम है लेख का निष्कर्ष, जिसको हम लोग देखते जाएंगे। साथ ही में जो दूसरा और तीसरा चरण है ये हम लोग कंबाइंड रूप से देखने का प्रयास करेंगे, क्योंकि कुछ ही बातें ऐसी है जो कि यहाँ लेख की हाइलाइट्स में या लेख की महत्वपूर्ण बात में हम लोग देख सकते हैं, तो हम लोग इस दोनों चीज़ों को साथ में देखने का प्रयास करेंगे। साथ ही में जो यह संशोधित तत्व है, जो एक्सट्रैक्टेड रिसर्च संशोधित तत्व है, उसमें हम लोग यह देखेंगे कि ये जो प्रपोजल्स है क्या ये फायदेमंद है, क्या ये नुकसानकारक है। अगर फायदेमंद है तो कौन-कौन से इसके फायदे हैं, और यदि नुकसानकारक है तो कौन-कौन से इसके पक्ष है कि जिसकी वजह से भारत को नुकसान हो सकता है या भारत को फायदा नहीं हो सकता। तो इत्यादि चीज़ों पर यहाँ हम लोग बात करेंगे। शुरू करेंगे लेख के निष्कर्ष से। जैसे मैंने आपको बताया कि ममता बनर्जी के द्वारा पब्लिकली, ममता बनर्जी who publicly told that India should have four capital. क्यों दिल्ली एक ही राजधानी के तौर पर हम लोग गिनते हैं, क्यों ही सारा जो, अ, जो विधि का काम है, विधि निर्माण का काम, वो क्यों दिल्ली में ही होता है। तो एक प्रकार से ममता बनर्जी यहाँ दिल्ली का जो इजारा है, उसकी जो मोनोपोली है, उसको खत्म करने की बात कर रही है, मगर उनको नहीं मालूम कि यह चार कैपिटल करने हैं, मतलब प्रैक्टिकली अगर हम सोचें, ठीक है, तो हमें कौन-कौन से इसमें रिसोर्स लग, लगाने होंगे, प्लस यह चार कैपिटल को मेंटेन करने के लिए हमें कितने पैसे जो है वो व्यय करने पड़ेंगे। उनकी गिनती किए बिना यह ममता बनर्जी ने मात्र और मात्र दिल्ली के प्रभुत्व को खत्म करने के लिए यह बात छेड़ी है। और उन्होंने जो तृणमूल कांग्रेस के जो बंगाल के एमपी है, I think, अ, संदीप उनका नाम है, तो उनको भी, अ, जो है प्रेशर करा है ममता बनर्जी ने कि आप भी लोकसभा में यह मुद्दा उठाइए और लोकसभा की पटल के सामने रखें कि क्यों भाई दिल्ली एक ही राजधानी के, अ, तौर पे, अ, मानी जाती है, क्यों मल्टीपल कैपिटल्स पूरे भारत में नहीं हो सकते, क्योंकि भारत बड़ा देश है। एक रूप से तो उसकी बात अच्छी है, सही है, मगर अगर हम लोग इसके पक्ष प्रतिपक्ष की बात करें कि बहुराजधानी के पक्ष क्या है, प्रतिपक्ष क्या है, तो पक्ष तो इसके बहुत ही कम है, मगर इसके प्रतिपक्ष ज़्यादा है। तो प्रैक्टिकली अगर देखें तो ये थियरी पॉसिबल नहीं है। It is not possible to have multiple capital in a country, ठीक है, जिसके कारण हम लोग आगे देखने का प्रयास करेंगे। तो ये रही निष्कर्ष की बात। साथ ही में यहाँ एक और भी प्रपोजल है, जैसे हमने, अ, जो है हेडिंग में देखा, लेख के हेडिंग में कि वायबिलिटी ऑफ टू प्रपोजल्स। तो एक प्रपोजल्स तो ये रहा कि India should have multiple legislative capital as like Delhi. दूसरा जो प्रपोजल है वो है should have, India should have Supreme Court in multiple places. ठीक है, तो ये दूसरा प्रपोजल है। जितना ये हमें कम फायदा करने वाला प्रपोजल है कैपिटल वाला, उतना ही सुप्रीम कोर्ट का जो प्रपोजल है ये इतना ही हमें फायदेमंद है, फायदेमंद, क्योंकि इसके अपने पक्ष प्रतिपक्ष है जिसको हम लोग आगे देखेंगे। मगर बात यही करनी है कि अगर दोनों की, दोनों इस प्रस्तावना की अगर व्यवहारिकता देखें तो राजधानी वाला जो प्रस्ताव है वो बहुत ही खराब है, बहुत ही बिन फायदा कारक है। और साथ ही में सुप्रीम कोर्ट का जो प्रस्ताव देखें, बहु सुप्रीम कोर्ट की बैठक है, तो वो इतना ही फायदेमंद है, इतना ही सुधारवादी है। तो देखेंगे यह दो प्रपोजल्स है जिसकी चर्चा यहाँ लेख में की गई थी। अब हमें देखना है लेख संबंधी सामान्य अभ्यास के जो महत्वपूर्ण तत्व है जो हमारे द्वारा एक्सट्रैक्ट हुए हैं, यानी कि हमारी टीम के इनपुट से, इसको हमें देखना है, जिसके तहत सर्वप्रथम हम लोग पक्ष और प्रतिपक्ष की बात करेंगे। तो यहाँ से ही शुरू करेंगे कि राजधानी मल्टी, ठीक है, यानी कि बहुराजधानी। तो देखिए सर्वप्रथम तो बहुराजधानी माने कि पार्लियामेंट का जो परिसर है, संसद का जो परिसर है, यानी कि संसद भवन है, वो दिल्ली के साथ तीन और जगहों पर हमें प्रस्थापित करना चाहिए। तो three more places for parliament building. Delhi का तो एक है ही हाल, मगर तीन और हमें प्रस्थापित करना होंगे। साथ ही में मात्र और मात्र परिसर प्रस्थापित करने से कुछ नहीं होगा, तो ये खर्च तो रहेगा ही भारतीय सरकार के खजाने के ऊपर, मगर इसके साथ साथ जो संसद का स्टाफ है, उनके जो कर्मचारी है, उनका एकोमोडेशन भी लगेगा। साथ ही में जो सांसद है, जो अलग-अलग विभिन्न मत क्षेत्रों से निर्वाचित, निर्वाचित होकर आए हैं, तो उनके आवास का भी, उनके ऑफिस का भी, यानी कि उनकी कचहरी का भी जो निर्माण है वो ज़रूरी है अलग-अलग जगहों पर। तो एमपी, एमपीज व कर्मचारियों के, कर्मचारियों का आवास निर्माण, आवास निर्माण। जैसे हमें मालूम है कि दिल्ली में भी प्रत्येक सांसद को एक आवास अलॉट किया जाता है, ठीक है। तो ये पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर हमें अन्य तीन जगहों पर करना पड़ेगा अगर ये प्रस्तावना हमारी सरकार ने गंभीरता से ले ली तो। हालांकि नहीं लेगी, इसके कोई चांस ही नहीं है, मगर if in case ले ली तो ये बात हो सकती है। और यही इसका कारण है कि सरकार ये प्रस्तावना को गंभीरता से नहीं लेगी, यही इसके कारण की चर्चा हम लोग कर रहे हैं। तो उसके तहत ये खर्च भी बढ़ेगा, प्लस दीदी के द्वारा बताया गया है, ममता दीदी के द्वारा, कि जो सेशंस है वे अलग-अलग जगहों पर इन सर्कुलर मैनर होना चाहिए। तो कहने का तात्पर्य यह है कि एक सेशन दिल्ली में हुआ, अगर कलकत्ता को राजधानी का दर्जा मिल गया तो राजधानी में दूसरा सेशन हुआ, चेन्नई को मिल गया तो तीसरा सेशन चेन्नई में हुआ, फिर से पहला सेशन अगर मुंबई को यह, अ, जो है उपाधि मिल गई राजधानी होने की या शेड राजधानी होने की, तो एक सेशन बाद में मुंबई में करना पड़ेगा। तो यह जो ट्रैवलिंग है सांसदों के वो उनके कर्मचारियों का जो ट्रैवलिंग खर्च है वो भी बहुत ही बढ़ जाएगा। सांसद व उनके कर्मचारियों का परिवहन खर्च, परिवहन खर्च। साथ ही में एक मुद्दा यह भी है कि दिल्ली में सत्र खत्म हो गया, बाद में समझ लो सपोज की बात कर रहा हूँ, अ, कलकत्ता में अगला, अ, जो है सेशन ड्यू है, उसके बाद चेन्नई में ड्यू है, उसके बाद मुंबई में ड्यू है, फिर से दिल्ली में ड्यू है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि यहाँ सांसद मात्र और मात्र सत्र के समय ही आएँगे। जहाँ जहाँ अन्य जगहों पर पार्लियामेंट का परिसर बना है, जहाँ जहाँ मंत्रियों के आवास बने हैं, सांसदों के आवास बने हैं, संसद के कर्मचारियों के आवास बने हैं, ठीक है, तो वहाँ वे लोग मात्र और मात्र सत्र तक ही रहेंगे, फिर उसके बाद वो वापस वहाँ से निकल जाएँगे, अपने घर जाके रहेंगे या अन्य जहाँ सत्र है वहाँ जाने का प्रबंध करेंगे। तो यहाँ निष्कर्ष ये निकलता है कि in a year of 365 days, more than 300 days this property will be vacant. यह प्रॉपर्टी जो है यह पूरी की पूरी खाली रहेगी वर्ष में 365 दिन में से 300 से अधिक दिन तक, ठीक है। तो ये भी एक बड़ा गंभीर प्रश्न है। और इसकी सफाई वगैरह तो ठीक है, मगर इसकी, इसका जो संरक्षण है, इसकी सिक्योरिटी है, वो एक अपने आप में चुनौती है, सिक्योरिटी, क्योंकि ऐसे इंपॉर्टेंट परिसर को हमें राउंड द क्लॉक सिक्योरिटी देनी होगी, राउंड द क्लॉक। तो ये खर्च भी बढ़ने की आशंका है। साथ ही जिन जिन राज्यों में अगर बहुराजधानी का कंसेप्ट आ गया और अलग-अलग राज्यों में जो कुछ-कुछ शहरों को चुन के उनको राजधानी का दर्जा दे दिया गया, then it will be a headache for state police, state police, क्योंकि वर्ष में एक बार सत्र होगा और इस सत्र के दरमियान पूरे शहर को, पूरे राज्य को किले में तब्दील कर दिया जाएगा। It will be transformed into fortress during the sessions of parliament, जहां कहीं भी होना है, ठीक है। तो ये भी एक बहुत ही बड़ा प्रश्न है जो कि स्टेट पुलिस के सामने हो सकता है, जो आज मात्र और मात्र दिल्ली का जो एरिया है वहीं होता है, दिल्ली की पुलिस के द्वारा ही यह सब सारी चीज़ें संभलने में आती है। वो अब अगर यह मल्टीपल कैपिटल की थियरी लागू हो गई, इसको सरकार ने गंभीरता से ले लिया और इसको लागू भी कर दिया, then it will be a headache for multiple states where मल्टी कैपिटल्स आर डेजिग्नेटेड, तो ये भी एक बुरी बात है। तो यही सारा कारण है जिन कारणों की वजह से आज की सरकार यह पूरे प्रस्तावना को गंभीरता से नहीं लेगी। और ये सब का खर्च अगर देखें तो यह करोड़ों रुपए होगा, करोड़ों रुपए, जो आज भारत इसको उठा नहीं सकता। India just cannot afford it at the present time, ठीक है। प्लस हमारे पास कई सारे उदाहरण भी है। अगर राज्य की भी राजधानी हमें चेंज करनी हो, राज्य, राज्य की राजधानी भी अगर हमें, अ, जो है उसका परिवर्तन करना हो, एक जगह से दूसरी जगह ले जानी हो, then also it is a very expensive process. यह बहुत ही खर्चपूर्ण प्रक्रिया होती है। तो ये तो पूरे देश की बात है, पूरे देश की राजधानी की बात है, तो हम लोग कल्पना कर सकते हैं। नाइनटीन एटीज़ में तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर ने एक बात, अ, बोली थी कि भाई चेन्नई से वो अपनी राजधानी को तिरुचली ले जाने का प्लान कर रहे थे, मगर उन्होंने जब देखा कि इतना सारा खर्च होगा तो उन्होंने अपने प्लान जो है उसको वहीं, अ, जो है ख़त्म कर दिया, उसे रफा दफा कर दिया कि हमें कोई हमारी राजधानी को, अ, जो है एक जगह से दूसरी जगह खसरना नहीं है, जहाँ है वहाँ ठीक है। तो यही बात यहाँ भी लागू होगी कि भारत में जो दिल्ली आज कार्य कर रहा है, ठीक है, वो ऐसा ही नहीं कर रहा है, वो ब्रिटिश भारत से कर रहा है। आज़ादी के बाद ही दिल्ली भारत का राजधानी हुआ, ऐसी बात नहीं है। 1911 से दिल्ली जो है वो भारत की राजधानी के तौर पर सेवा देता आया है, और उसके उस समय अपने कारण थे, क्योंकि ये दिल्ली जो है उसका भौगोलिक स्थान बहुत ही अनुकूल था, जिसको हम लोग आगे देखने का प्रयास करेंगे। मगर इन बातों से हमें यही देखना है, यही समझना है कि मल्टीपल कैपिटल की थियरी प्रैक्टिकल नहीं है, इसे हम लागू नहीं कर सकते, और ये रहे इसके कारण। ठीक है, सबसे प्रथम कारण तो यही है कि सरकारी खर्च बहुत ही भारी मात्रा में सरकारी खर्च बढ़ जाएगा, प्लस इसके जो रिपरकशंस है वो भी इन द फॉर्म ऑफ खर्च ही हमारे सामने आएंगे, हमारी सरकारों को ही देने पड़ेंगे। तो बेटर ये है कि यह प्रस्तावना को हम लोग यहीं दफन कर दे, इसको यहीं भूल जाए। साथ ही अगर दिल्ली एज ए कैपिटल की बात करें तो इसका बहुत ही रोचक इतिहास है, जिसके तहत जॉर्ज फिफ्थ ने सर्वप्रथम बार 1911 में अपनी जो राजधानी थी कलकत्ता, जो आज का कोलकाता है, उससे बदलकर दिल्ली कर दिया गया। And it was in the year 1911। ये हमें याद रखना है, ये हमारी प्रिलिमिनरी दृष्टि से भी बहुत ही महत्वपूर्ण माहिती है। जो आगे हमने बात देखी वो हमारी मुख्य परीक्षा संबंधी थी कि क्या करना चाहिए, क्या ये मल्टीपल कैपिटल थियरी लागू करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, आपके, अ, जो है विचार यहाँ रखिए। तो ये एक मेंस का प्रश्न हुआ, मगर यहाँ जो माहिती है ये प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से हमें फायदाकारक हो सकती है। तो जॉर्ज पंचम ने या जॉर्ज फिफ्थ ने 1911 में अपनी ब्रिटिश इंडिया की जो राजधानी थी वो कोलकाता से निकाल के उसको दिल्ली प्रस्थापित किया। साथ ही में आज का जो हमारा पार्लियामेंट परिसर है, बिल्डिंग जो है हमारा parliament, it became operational in the year 1927 में कार्यरत हुआ, कार्यरत। साथ ही आज का जो हमारा राष्ट्रपति भवन है वो एक समय का वाइसरॉय भवन था, एक समय का गवर्नर जनरल का आवास था, तो उसको आज़ादी के बाद राष्ट्रपति भवन में तब्दील कर दिया गया। राष्ट्रपति भवन जो पहले वाइसरॉयज हाउस था उसे तब्दील कर दिया गया और ये कार्यरत हुआ 1931 में। In the year 1931, along with some other government buildings, it became operational. जिसको आज हम राष्ट्रपति भवन के नाम से याद रखते हैं, वो एक समय वाइसरॉय का आवास था। वाइसरॉय यानी कि ब्रिटिश भारत का सर्वोच्च अधिकारी भारत में, जो भारत के प्रबंधन को देखता है, भारत के वहीवट को, शासन प्रशासन को देखता था, तो उसके लिए बनाया गया था। वो अब हमारे राष्ट्रपति के द्वारा उपयोग में लिया जाता है और हम उसे राष्ट्रपति भवन के नाम से जानते हैं। तो वो ऑपरेशनल हुआ 1931 में along with other government buildings. तो ये बात है। प्लस यहाँ दिल्ली के ऊपर क्यों जो है जॉर्ज पंचम ने या जॉर्ज फिफ्थ ने अपनी पसंद रखी, क्यों दिल्ली को पसंद किया, तो इसका एक बड़ा कारण हो सकता है कि तब जब कलकत्ता हमारी राजधानी था तो वो कोलकाता सामान्य तौर पर राजधानी था, मगर in the period of summer यानी कि गर्मियों के मौसम में Shimla was the capital. Shimla was the capital जो आज के हिमाचल प्रदेश में है। तो दिल्ली की शिमला से निकटता इसका एक बड़ा कारण माना जाता है, यही दिल्ली की अनुकूलता है। और इसीलिए सन 1911 में जॉर्ज फिफ्थ के द्वारा, किंग जॉर्ज फिफ्थ के द्वारा दिल्ली के ऊपर अपनी जो पसंदगी है वो उतारी गई। तो यही बात है। तो ये बात रही एक प्रपोजल की। अब हमें आगे देखना है सुप्रीम कोर्ट की बात। देखिए, सुप्रीम कोर्ट की जो अलग-अलग जगहों में जो बैठक की मांग है वो आज दिन की नहीं है, वो कई बरसों से आ रही है और ये बात कुछ हद तक व्याजबी भी है, व्यावहारिक भी है। क्योंकि अगर साउथ इंडियन स्टेट्स देखें हम, चाहे उसमें तमिलनाडु देखें या आंध्र प्रदेश देखें, कर्नाटक देखें या केरला देखें, तो इन सब का जो अंतर है दिल्ली से वो बहुत ही बढ़ जाता है। सामान्य रूप से जो कोई सुप्रीम कोर्ट की सेवा लेना चाहता है, जो कोई नागरिक, तो उसको दिल्ली तक पहुंचना, दक्षिण से, दक्षिण का अगर नागरिक हो और वहाँ से उसे अगर दिल्ली पहुंचना है तो ये बहुत ही खर्चपूर्ण प्रक्रिया होगी। और इसीलिए कई वर्षों से जो दक्षिण भारत के नागरिक है वे लोग सुप्रीम कोर्ट की एक एक बेंच की मांग कर रहे हैं, एक बैठक की मांग कर रहे हैं कि भाई यहाँ कहीं एक बैठक आप स्थापित कीजिए ताकि हमें सुप्रीम कोर्ट की सेवाएँ लेना जो है और इजी रहे, उसमें और सहूलियत आ जाए। तो यही बात है। प्लस 2021 में यानी कि इसी वर्ष चेन्नई के बार काउंसिल ने, Chennai's bar council also demanded, also demanded. साथ ही पिछले वर्ष यानी कि 2020 में हमारे अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल के द्वारा द्वारा भी इस मांग पर सहमति दर्शाई गई थी कि yes we need multiple benches for Supreme Court to cover the entire India. साथ ही जैसे मैं मालूम है सुप्रीम कोर्ट पूरे भारत में एक ही है और ये भी दिल्ली में ही है, तो इसकी वजह से दिल्ली के जो वकील है उनका इजारा बढ़ता जा रहा है, उनकी मोनोपोली बढ़ती जा रही है, उनके फी देखिए अगर आप, उनका वर्तन देखिए, ठीक है, तो ये भी एक मोनोपोली उनकी टूट सकती है। तो कुल मिला के अगर दो प्रपोजल्स की बात करें तो उनमें से कैपिटल वाला तो हमने खारिज ही कर दिया, वो तो ज़रूरी नहीं है, मगर सुप्रीम कोर्ट की बैठक अलग-अलग जगहों पर मिले ये बहुत ही ज़रूरी है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक न्याय पहुंच सके, सुप्रीम की पहुंच भी इससे बढ़ेगी। ऐसा नहीं है सिर्फ मेरे और आप जैसे नागरिकों की पहुंच बढ़ेगी, मगर इससे सुप्रीम कोर्ट की पहुंच भी बढ़ेगी। और क्या क्या वेणुगोपाल ने 15 जजेस की बेंच को साउथ इंडिया में स्थापित करने के लिए सहमति दर्शाई थी। उन्होंने बोला था कि ये होना चाहिए, और मैं तो कहता हूँ कि मात्र और मात्र साउथ ही नहीं मगर जो जो बिंदु हमने हमारे कवर फोटो ऊपर देखे हैं, अगर ईस्ट बाजू की बात करें तो कोलकाता है, नीचे साउथ की बात करें तो चेन्नई है या बेंगलोर है, या मध्य की बात करें तो मध्य प्रदेश का भोपाल है, या पश्चिम की बात करें तो मुंबई है। तो सारी जगहों पर सुप्रीम कोर्ट की बैठकें बैठनी चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक न्याय पहुंचे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग सुप्रीम तक, कोर्ट तक पहुंचे। तो यही बात है। और इस बातों से हम लोग निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि इसमें से जो राष्ट्रीय राजधानी की बात है उसकी जो प्रस्तावना है वो बहुत ही बेहूदी है, उसे खारिज कर दिया जाए। और वहीं जो सुप्रीम कोर्ट की बात है, सुप्रीम कोर्ट का विस्तृतीकरण, उनकी उसकी बैठक का विस्तृतीकरण, वो अपने आप में एक फायदेमंद साबित हो सकता है। अब बारी है आज के क्वेश्चन की, जो कि प्रीलिमिनरी एग्जाम के ऊपर आधारित है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सर्वप्रथम जॉर्ज फिफ्थ के द्वारा भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली करी गई वर्ष 1911 में। दूसरा वाक्य, आज का संसद परिसर वर्ष 1927 से कार्यरत हुआ।
थर्ड, आज का राष्ट्रपति भवन ब्रिटिश सम्राट के लिए बनाया गया था। तो ये तीन वाक्य है जिसके ऊपर हमें विचार करने हैं और इस उपर्युक्त वाक्यों में से हमें सत्य वाक्य वाक्यों को ढूंढ के निकालना है। हमारे सामने ऑप्शन भी है जिसके तहत ऑप्शन ए केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल दो और तीन, ऑप्शन सी केवल तीन और एक, एंड ऑप्शन डी कोई नहीं, यानी कि नन ऑफ द अबाउ। तो ये बात है, आपको इसका सही जवाब कमेंट करना है इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में। हमारी तरफ से इसका सही जवाब इस सेशन के प्रीमियर होने के कुछ घंटों के बाद यहाँ पिंड किया जाएगा कमेंट बॉक्स में ही। I hope you enjoyed the lecture. हम लोग मिलेंगे अगले संपादन में अगले संशोधन के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए Growth Mount UPSC.